नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारत पहले अपने थल सेना के जितने भी टैंक हैं उन सब के लिए रशियन टैंक्स के ऊपर डिपेंड करता था, लेकिन इसके बाद में हमने लॉन्च किया अपना मेक इन इंडिया प्रोग्राम, जिसके बाद में अब आप सब देखेंगे कि भारत की ये जो सारी सिचुएशन है ये बिल्कुल से बदल जाएगी। क्योंकि सबसे पहले तो हमने इसी के तहत अपने अर्जुन टैंक को यहाँ पर तैयार किया, जिससे कि हमारा एक जो बेस है वो यहाँ पर बन चुका है। इसी के साथ में अब भारत ने जो खुद के टैंक्स है उनको भी बनाना शुरू कर दिया है और हमारे पास जो रशियन टैंक है तो उनका भी हमने स्वदेशीकरण करना शुरू कर दिया है। और यही कारण है कि आज की तारीख में हम जिस रशियन टी सेवेंटी टू टैंक को इस्तेमाल करते हैं तो वो भी अस्सी परसेंट यहाँ पर स्वदेशी हो चुका है। तो इसके बाद में इंडियन आर्मी ने Drdo से एक और डिमांड की, जहाँ पर वे चाहते थे कि उनकी आवश्यकता के अनुसार एक जो लाइट वेट कैटेगरी का टैंक है उसको यहाँ पर बनाया जाए। तो इसके बाद में Drdo ने हमारी जो प्राइवेट कंपनी जिसे हम सब एल एन टी या फिर लार्सन एंड टुब्रो के नाम से जानते हैं, तो इनके साथ में मिलकर के एक लाइट वेट कैटेगरी के टैंक के ऊपर काम करना शुरू किया, जिसमें यहाँ पर आप सबको देखने को मिलेगा कि एक ज़्यादा पावरफुल इंजन का यूज़ किया जाएगा, जिससे कि Drdo ने यहाँ पर साफ कहा है कि इस पावरफुल इंजन के कारण ये जो टैंक है ये अंडर पावर नहीं रहेगा। इसी के साथ में ये बिना किसी परेशानी के जो एल ए सी जैसी सिचुएशन है वहाँ पर ऑपरेट कर सकेगा और साथ ही साथ ये हमें चाइना के जो टाइप 15 क्लास के लाइट वेट कैटेगरी के टैंक है तो उनको भी काउंटर करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। क्योंकि जब भारत और चाइना के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो उस समय चाइना ने बड़ी आसानी से अपने जो लाइट वेट कैटेगरी के टैंक है इनको डिप्लॉय कर दिया था, लेकिन भारत के पास अभी के लिए कोई भी लाइट वेट कैटेगरी का टैंक नहीं है, जिसके कारण हमें अपने जो हैवी टैंक है यानी कि टी सेवेंटी टू और साथ में टी नाइन्टी, तो इन्हीं टैंक को हमें चाइना के खिलाफ में यहाँ पर डिप्लॉय करना पड़ा था। लेकिन अब यहाँ पर Drdo ने साफ किया है कि जैसे ही ये टैंक बन करके तैयार होगा तो इससे जो टाइप 15 टैंक है उसे बड़ी आसानी से काउंटर किया जा सकेगा और ये उससे कहीं ज़्यादा हल्का होगा, क्योंकि इसका जो वेट है वो आप सबको 25 टन के आसपास देखने को मिलेगा, जबकि जो चाइना का टाइप 15 क्लास का टैंक है तो उसका जो वेट है वो आप सबको 36 टन के आसपास देखने को मिलता है, यानी कि ये उससे कहीं ज़्यादा हल्का होगा, जिससे कि इसको मूव करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान रहेगा। इसी के साथ में इसमें आप सबको Drdo का जो 125 एम एम का कैनन है वो भी देखने को मिल सकता है और इसके बाद इसमें 1000 हॉर्स पावर के जो इंजन्स है उनका यूज़ किया जाएगा। और इस टैंक का जो नाम है तो वो अभी के लिए ज़ोरावर यहाँ पर रखा गया है, बाद में हो सकता है कि इस नाम को चेंज किया जाए या फिर इसी नाम के साथ में इसको भारतीय सेना के अंदर इंडक्ट किया जाए। इसके बाद में इसका जो पहला प्रोटोटाइप है तो उसे आप सब देखेंगे कि उसे अगले साल यानी कि 2023 में यहाँ पर रोल आउट कर दिया जाएगा और इसका जो मास प्रोडक्शन है तो वो Drdo और साथ में हमारी जो एल एन टी है तो इन दोनों के द्वारा मिलकर के किया जा सकता है। तो इस तरह के टैंक की जो डिमांड है तो वो भारतीय थल सेना के द्वारा 2010 के आसपास से की गई थी, लेकिन अब फाइनली इनको ये जो टैंक मिलेंगे तो ये लगभग 350 की संख्या में मिलेंगे और जैसे ही इनका मास प्रोडक्शन शुरू किया जाता है तो ये नंबर 700 के आसपास भी जा सकता है। लेकिन उस समय यहाँ पर ये ऑप्शन था कि भारतीय थल सेना रशिया के जो 18 टन के लाइट वेट कैटेगरी के टैंक है उनको परचेज कर सकती थी, लेकिन उनसे बेटर यही होगा कि अब हम भले ही थोड़ा लेट लेकिन खुद के जो टैंक्स हैं उन्हीं को भारतीय थल सेना के बेड़े में इंडक्ट करें। तो अभी के लिए पूरी प्रोग्रेस को देखते हुए लगता है कि टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ये जो प्रोग्राम है ये यहाँ पर कंप्लीट हो सकता है, और अगर ऐसा होता है तो ये भारत के लिए अपने आप में एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा मेजर माइलस्टोन होगा जिसे हमने खुद के दम पर अचीव किया होगा। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी न्यूज़ के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर भी पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।